नमस्कार दोस्तों, आप सबको स्वागत है हमारे YouTube channel free computer tricks में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बताएंगे आप कैसे खुद आपका आधार कार्ड जो है ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, uidia की आधार सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल के ज़रिए आप आपका आधार कार्ड जो है ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, आधार सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल में आप किस किस चीज़ की अपडेट करवा सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया जाता है दोस्तों, आप आपका नाम, date of birth, gender, address and language जो है आप ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए कृपया वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं पार्थ आपके साथ। तो उसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, गूगल में जाना है, आपको सर्च करना है uidia, या फिर आप डायरेक्ट भी उस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है U I D A I dot G O V dot I N. तो दोस्तों, U I D A I dot G O V dot in पर जाने के बाद यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करें, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों, देखिए अपडेट आधार। तो अपडेट आधार के ऊपर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे आधार अपडेट सर्विस का एक वेब पेज जो है ओपन हो जाएगा दोस्तों। आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको क्लिक करना है दोस्तों। देखिए यहाँ पे update address in your Aadhaar, और उसके बाद यहाँ पे आपके स्क्रीन पर Aadhaar self service update portal जो कि uidia की तरफ से है वो लॉन्च हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आप क्या-क्या अपडेट कर सकते हैं, यहाँ पे बिल्कुल आपको लिखा हुआ मिलेगा। आप नाम, date of birth, gender, address और language जो है वो ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, प्रोसीड टू अपडेट आधार, उसके ऊपर क्लिक करना है। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको आधार नंबर पूछा जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे आपका 12 डिजिट वाला यूआईडी यानी कि आधार नंबर एंटर करें। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको कैप्चा वेरिफिकेशन कोड जो है वो एंटर करना है दोस्तों। कैप्चा कोड जो है केस सेंसिटिव है, आपको एज it is इसको एंटर करना है। तो यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप Aadhaar self service update portal का यूज़ करना चाहते हैं तो आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक्ड होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक्ड नहीं है तो आप ये फीचर जो है यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वहाँ पे एक ओटीपी आएगा दोस्तों। तो उस ओटीपी को यहाँ पे आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको अपडेट डेमोग्राफिक डाटा का एक पेज मिल जाएगा दोस्तों।
तो यहाँ पे आपको अपडेट डेमोग्राफिक डाटा के ऊपर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा दोस्तों, update demographics data including address, select this option to update demographics data including address via proof. तो अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा के ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे आपको पूछा जाएगा दोस्तों, select any of the following Aadhaar data fields to update. तो यहाँ पे फ़िलहाल ईमेल और मोबाइल नंबर डिजेबल्ड है, इसको आप अपडेट नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको language, gender, address, name and date of birth का ऑप्शन दिया जाता है। तो फ़िलहाल यहाँ पे हम address सेलेक्ट करेंगे दोस्तों, जैसे कि हम address अपडेट करने वाले हैं तो address सेलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद प्रोसीड के ऊपर क्लिक करें। तो जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा और उस नोटिफिकेशन में आप पाएंगे दोस्तों आप कौन से कौन से चीज़ कितने बार एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप नाम आपका करेक्शन करना चाहते हैं तो ट्वाइस इन लाइफ टाइम, आप लाइफ टाइम के अंदर दो बार आपका नाम जो है करेक्शन कर सकते हैं। Date of birth once in life time एक बार आप कर सकते हैं। Gender once in life time. तो फ़िलहाल यहाँ पे आपको करना क्या है, yes I am aware of this जो बॉक्स है उसको सिलेक्ट करना है और प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। और नेक्स्ट स्क्रीन पे यहाँ पे आपको डिटेल्स भरना है दोस्तों, आपका address का जो डिटेल्स है वो यहाँ पे आप भर सकते हैं। तो केयरफुली आपका address यहाँ पे फिलअप करें। तो देखिए यहाँ पे केयर ऑफ जो लिखा है आप केयर ऑफ फिलअप करें। आप बोथ यहाँ पे इंग्लिश और रीजनल language जो है वो एंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे वो सारे चीज़ फिलअप करें और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करें, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको ज़रूर फिलअप करें दोस्तों। जैसे कि देखिए यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए यहाँ पे पिन कोड देना है। पिन कोड देने के बाद यहाँ पे आपका विलेज सेलेक्ट करना है, पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करना है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और उसके बाद स्टेट सेलेक्ट करना है दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये सारे चीज़ जो है आपका जो address है वो केयरफुली आप एंटर करें। एंटर करने के बाद थोड़ा नीचे जाएं और यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है दोस्तों। तो चलिए जान लेते हैं वैलिड डॉक्यूमेंट यानी कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं फॉर address करेक्शन। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स दिया गया है दोस्तों, जैसे कि पासपोर्ट हो, बैंक स्टेटमेंट या फिर पासबुक हो, पोस्ट ऑफिस अकाउंट स्टेटमेंट और passbook, ration card, voter ID, driving licence, government photo ID cards, service photo identity card issue by PSU, electricity bill, water bill, telephone landline bill, property tax receipt, credit card statement, insurance policy, single letter having photo from bank on letterhead, single letter having photo issued by registered company on letterhead, single letter having photo issued by recognized educational institution on letterhead, N R E G A job card, arms licence, pensioner card. तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। तो फ़िलहाल आपके पास कौन सा मौजूद है वो सिलेक्ट करें और उसी को आपको अपलोड करना है। तो जैसे कि हमारे पास बैंक स्टेटमेंट और पासबुक, यानी कि फ़िलहाल बैंक पासबुक हमारे पास मौजूद है, तो हम बैंक स्टेटमेंट और पासबुक सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट ओके पर क्लिक करें और उसके बाद और उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करें और आपका स्कैन्ड डॉक्यूमेंट जो है उसको सिलेक्ट करें दोस्तों। और स्कैन डॉक्यूमेंट जो है मैक्सिमम टू एम बी साइज़ में होना चाहिए। और यहाँ पे सपोर्टेड फॉर्मेट जो है जे पी ई जी है, पी एन जी है और पी डी एफ है। तो अगर आपका डॉक्यूमेंट इन तीनों में से किसी भी एक फॉर्मेट में है तो आप अपलोड कर सकते हैं। तो आपका डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करें दोस्तों, प्रीव्यू, और यहाँ पे आप प्रीव्यू डिटेल्स पा सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, न्यू करेक्ट address यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा आपको। अगर वो सही है तो आपको करना क्या है, थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है या फिर आप वो उसको एडिट भी कर सकते हैं। तो हमारे केस में address जो है हम सही तरीके से एंट्री किए हैं दोस्तों। तो यहाँ पे थोड़ा नीचे आप स्क्रॉल स्क्रॉल करें और उसके बाद यहाँ पे सेम और एक बार आपको कैप्चा वेरिफिकेशन कोड जो है एंटर करना है दोस्तों। एंटर करने के बाद सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी जाएगा वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद आई हैव कंफर्म दैट जो बॉक्स है उसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फिफ्टी रुपीज़ का एक पेमेंट करना है दोस्तों। आप इसको ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि फ़िलहाल यहाँ पे हम डेबिट कार्ड यूज़ करके पेमेंट करेंगे। ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे आपको acknowledgement received for S S U P demographic update मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए ट्रांजैक्शन सक्सेस, आपका यहाँ पे इनवॉइस नंबर है, यू आर एन नंबर है। अभी आपको करना क्या है, इस चीज़ को डाउनलोड करना है दोस्तों। तो इसको डाउनलोड कर लें। तो यहाँ पे देखिए आपका एक्नॉलेजमेंट स्लिप जो है वो डाउनलोड हो गया दोस्तों। यहाँ पे आपको U R N number, update request number जो है एक मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था कंप्लीट जानकारी आप कैसे ऑनलाइन खुद आपका आधार कार्ड जो है अपडेट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ यहाँ पे आपको काफ़ी सारी जानकारी मिल गया होगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और दूसरे के साथ शेयर भी करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह का नया नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जय हिंद दोस्तों।